हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रेरणा और हम बात करते हैं कि pregnancy में अपनी केयर कैसे की जाए ताकि आपकी pregnancy सेफ रहे और आपकी डिलीवरी बहुत आसान हो जाए। इसी क्रम में आज हम बात करने वाले हैं फूड की। pregnancy में फूड चॉइस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। pregnancy को सेफ रखने के लिए बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं, जैसे कि प्रीक्लेम्पसिया, हाई बीपी की प्रॉब्लम, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम, अर्ली डिलीवरी की प्रॉब्लम, कमज़ोरी, बच्चे का सही से डेवलप ना हो पाना, मदर को वीकनेस रहना, ऐसे बहुत सारे इश्यूज pregnancy में होते हैं। तो उनको हम केवल अपने फूड से ठीक कर सकते हैं, लेकिन कब? जब आपको जानकारी हो। तो YouTube mom channel पे इससे रिलेटेड ढेर सारी जानकारी मैं आप सभी के लिए लेके आती हूँ। आज हम एक ऐसे फूड के बारे में जानने वाले हैं जो बहुत अमेजिंग है, आपको खाने में बहुत टेस्टी भी लगेगा और आपके लिए हर तरह से बेनिफिशियल है। फ्रेंड्स, इस फूड को कहते हैं मखाने। इसको लोटस सीड्स भी कहते हैं, फॉक्स नट्स भी कहते हैं और ये पानी में उगता है, बहुत हल्का होता है वजन में और इसकी कई रेसिपीज बनती हैं। रेसिपीज की चर्चा हम वीडियो में आगे करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि आपकी किन किन प्रॉब्लम में आप मखाने ज़रूर खाएं जिससे कि आपकी कॉम्प्लिकेशंस दूर हो सके। फ्रेंड्स, pregnancy में स्ट्रेच मार्क्स आते ही हैं, अधिकांश महिलाओं को आते हैं। तो स्ट्रेच मार्क्स की कंडीशन में आपकी स्किन की मसल्स, स्किन के नीचे की मसल्स लूज हो जाती हैं, तो उनको टाइट करता है, उनको मजबूती प्रदान करता है, क्योंकि इसके अंदर कई तरह के एंजाइम्स होते हैं, कई तरह के प्रोटीन्स होते हैं। तो आपकी स्किन के अंदर की मसल्स को अच्छे से मजबूती प्रदान करने के लिए, स्किन की टाइटनेस को मेंटेन करने के लिए, स्किन को टोन रखने के लिए मखाने बहुत फायदेमंद होते हैं। लेकिन आपको इसको नियमित इस्तेमाल करना चाहिए। कई महिलाओं को किन्हीं जटिलताओं में कंसीव हुआ होता है, जैसे कि पीसीओडी की कंडीशन में कंसीव होता है, हार्मोनल मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में कंसीव हुआ होता है, या फिर किन्हीं को शुगर है, बीपी की प्रॉब्लम है, तब ऐसी कंडीशन में अपनी pregnancy को सुरक्षित रखने के लिए मखाना एक बहुत ही अच्छा फूड है। आप इसको डेली खा सकती हैं, जिससे कि आपका शुगर कंट्रोल होगा, आपका बीपी कंट्रोल में रहेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारा फाइबर पाया जाता है और इसमें कैलोरी बहुत कम होती है, इसमें फैट ना के बराबर होता है। pregnancy के 5वें 6ठे महीने के बाद माँ के शरीर में दूध की ग्रंथियां तैयार हो जाती हैं दूध प्रोड्यूस करने के लिए। तो जब आपका बेबी डिलीवर होगा, उसके जन्म के बाद आपको उसको फीड कराने की ज़रूरत पड़ेगी, तो दूध अच्छी मात्रा में बने उसके लिए भी मखाने बहुत अच्छे होते हैं। तो इसको आप pregnancy के दौरान भी सेवन कर सकती हैं ताकि समय से दूध बन सके और बेबी को आप फीड करा सकें। कई महिलाओं का वेट बहुत रैपिडली बढ़ने लगता है pregnancy के दौरान और कईयों का वजन ठीक से नहीं बढ़ता, बच्चा कमज़ोर होता है, माँ खुद भी बहुत कमज़ोर होती है। दोनों कंडीशन में आप मखाने खा सकती हैं क्योंकि ये बहुत सारा पोषण देता है जिससे कि कमज़ोरी दूर होती है और जिनका वज़न ज़्यादा है उनका वज़न कंट्रोल करने में भी हेल्प करता है क्योंकि इसके अंदर कैलोरीज बहुत कम होती हैं। दूसरी बात, pregnancy में महिलाओं को नींद ना आने की प्रॉब्लम भी होती है। ऐसी कई महिलाएं हैं जिनको ठीक से नींद नहीं आती, नींद नहीं आना एक बड़ी समस्या है क्योंकि इससे आपके हार्मोन गड़बड़ होते हैं। हार्मोन गड़बड़ होते हैं अगर माँ के शरीर में तो उसका प्रभाव बच्चे के विकास पे पड़ता है। तो नींद ना आने की प्रॉब्लम है तो मखाने ज़रूर सेवन करें, नियमित सेवन करें, क्योंकि इसके अंदर आपके हार्मोन्स को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे तत्व, एल्केलॉइड्स आदि होते हैं। मखानों के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में calcium, iron, potassium, phosphorus, manganese, vitamin B, amino acids और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। तो गर्भावस्था में जो पोषण की ज़रूरत बड़ी होती है उसको पूरा करने के लिए मखाना खाना बहुत ज़रूरी है और बहुत सही तरीका है। अब बात करते हैं कि मखाने कैसे खाएं। तो फ्रेंड्स, मखाने अगर आपको परचेस करने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। मखाने खाने के कई तरीके हो सकते हैं, जैसे कि कई लोग इसको भून कर हल्का सा रोस्ट करके, कच्चे मखाने काफ़ी सॉफ्ट होते हैं और वो चबा नहीं पाते हैं, तो मखानों को हल्का रोस्ट कर लीजिए, आपकी चॉइस है। अगर आप उसको थोड़ा सा एक चम्मच घी डालकर भूनें तो बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं, क्रंची लगते हैं। उस पर आप काला नमक छिड़क के खा सकते हैं। दूसरी चीज़ कि मखानों को ड्राई रोस्ट कर लें कढ़ाई में, उसके बाद उसका पाउडर बना के रख लें और अगर आप उसको दूध में मिला के पीते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है मिल्क में। इसके अलावा खीर बना के खा सकते हैं। कई जगह मखाने की सब्जियां भी बनाई जाती हैं। इसके अलावा मखाने को लड्डू के फॉर्म में भी बना के खाया जाता है, उसको ड्राई रोस्ट करके आप लड्डू में भी उसका पाउडर यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कई तरीके हैं मखाने खाने की, लेकिन एक दिन में 50 से 100 ग्राम मखाने आप ज़रूर खाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा खाने पे इसमें फाइबर होता है तो आपको पेट संबंधी समस्या हो सकती है। तो सीमित मात्रा में खाएं, लेकिन ज़रूर खाएं। pregnancy के पहले महीने से लेकर 9वें महीने तक पूरे समय आप इसको बहुत आसानी से बेहिचक खा सकते हैं, ये आपके लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आप अपनी pregnancy को सुरक्षित रखने के लिए इस अमेजिंग फूड को ज़रूर ट्राई करेंगे। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। यदि आप मुझसे किसी विशेष विषय पर जानकारी लेना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.